Hi guys, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel English with Milap. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है simple sentences practice exercise. लेकिन यहाँ पर इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि किसी से हम सवाल कैसे पूछें। 99.9% स्टूडेंट्स अक्सर किसी से सवाल पूछते समय अक्सर इंग्लिश के अंदर गलतियां करते हैं, लेकिन मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि आज का ये वीडियो लेक्चर अगर आपने पूरा एंड तक देख लिया तो कभी भी आप गलती नहीं करोगे। यहां पर मैंने रूल्स भी लिखे हैं, किसके साथ कौन सी हेल्पिंग वर्ब या टाइम ऑफ वर्ड लगेगा, वहां पर पास्ट टेंस और यहां पर है present tense. लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप किसी सेंटेंस को फ्रेम करते हैं उसके लिए आपको उसका रूल पता होना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने लिखा है सवाल कैसे पूछें, यानी कि जब भी आप किसी से सवाल पूछेंगे तो आपको किस तरह से सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है इस वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लिखा है प्रेजेंट की कैटेगरी वन और कैटेगरी टू, यानी कि इन चारों सेंटेंसेस के अंदर कैटेगरी वन के सेंटेंस भी हैं और कैटेगरी टू के सेंटेंस भी हैं। कैटेगरी वन के सेंटेंसेस कौन होते हैं, उसकी पहचान क्या होती है, ये सब मैंने आपको अपनी class one, class two, class three, class four और क्लास फाइव की वीडियोस में बताया है। इवन कि मैं लगातार अभी बीच में लाइव भी आ रहा हूं और मैंने प्रीवियस लाइव क्लासेस में आप लोगों को सिखाया है कि कैसे आप सेंटेंसेस को ईजिली फ्रेम कर सकते हैं। उसमें मैंने आपको सकारात्मक सेंटेंस यानी कि अफर्मेटिव सेंटेंस, नकारात्मक यानी कि नेगेटिव सेंटेंसेस के बारे में अच्छे से बताया है। आज मैं आपको interrogative sentences के बारे में भी बताऊंगा, जिसमें आप किसी से सवाल कैसे पूछते हैं। ये इस वीडियो में आज हमारा मेन मोटो है सीखने का। तो यहाँ पर आप देखिए, मैंने यहाँ पर is am are और do does का यूज़ करने का तरीका बताया हुआ है और इसको हम इन सेंटेंसेस को करके भी देखेंगे। सेम वहां पर पास्ट टेंस के अंदर कैटेगरी वन और टू है, जिसमें हम was were या फिर did का यूज करके इन सेंटेंसेस को फ्रेम करेंगे। किस सब्जेक्ट के साथ कौन सा टाइम ऑफ वर्ड लगता है ये भी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। आप यहां पर देख सकते हैं, इस टेबल को देखिए, आई के साथ वॉज और did, you के साथ वर और did, इस तरह से आप ये सब देख सकते हैं। सेम उसी तरह से यहां पर आइए, आई के साथ एम या फिर डू का यूज होगा, यू के साथ आर या डू का, वी के साथ भी आर या डू का, इसी तरह से पूरा मैंने यहाँ पे लिखा है। एक नाम अगर आए तो इज या फिर डज लगाएंगे, दो नाम के साथ या तो आर लगेगा या फिर डू लगेगा। अब ये do does तब लगता है जब कैटेगरी टू का सेंटेंस हो और is am are का यूज हम तब करते हैं जब कैटेगरी वन का सेंटेंस हो। सेम उसी तरह से मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि पास्ट टेंस के अंदर भी was were का यूज हम कैटेगरी वन में करते हैं और had यानी कि did का यूज हम करते हैं कैटेगरी टू के अंदर। तो सबसे पहला हमारा मुद्दा, जो सबसे पहला हमारा टारगेट है वो ये है कि सेंटेंस को पढ़कर ये पता लगाना कि ये कैटेगरी वन का है या कैटेगरी टू का है। इधर है प्रेजेंट और इधर है पास्ट, राइट। तो सबसे पहले यहां पर देखिए सेंटेंस है क्या वह डॉक्टर है। अब यहां पर देखिए सेंटेंस में लास्ट में है हैं, पास है तो नहीं लिखा है, यानी कि ये कैटेगरी वन का सेंटेंस है और present tense है। तो प्रेजेंट की कैटेगरी वन के सेंटेंस में हम is am are का यूज करते हैं। अब आप देखिए इसमें सब्जेक्ट क्या है, और जब भी किसी सेंटेंस के अंदर से सब्जेक्ट को निकालना हो तो आपको कौन लगा देना चाहिए। तो यहां पर लिखेंगे डॉक्टर कौन है, सवाल पूछिए डॉक्टर कौन है, तो निकल के आएगा वह, वह डॉक्टर है। तो ये वह जो है ये हमारे सेंटेंस का सब्जेक्ट है। अब अगर हमारा ये सब्जेक्ट हुआ तो आप सोचिए कि वह की इंग्लिश क्या होती है, ही या शी। अगर लड़की है तो शी लगाएंगे, लड़का है तो ही लगाएंगे। अब यहां पर आपको देखना यह है कि इसके साथ हम कौन से टाइम ऑफ वर्ड को या हेल्पिंग वर्ब को यूज़ करते हैं। अगर मान लीजिए ये लड़का है तो मैं यहाँ पे पहले ही लिख देता हूँ ही, मैंने लिखा ही। अब ही के साथ देखिए क्या यूज़ करते हैं हम, यहाँ पर देखिए ही के साथ अगर ये कैटेगरी वन का है तो इज़ का यूज़ होगा, कैटेगरी टू का है तो डज का यूज़ होगा। तो यहाँ पर है कैटेगरी वन तो हम यूज़ करेंगे इज़ का, तो हमारा सेंटेंस बनेगा इज़ ही। एक बात याद रखिएगा, जब भी आप किसी से इंटेरोगेटिव यानी कि सवाल पूछते हैं, क्वेश्चन करते हैं, तब आपको हमेशा हेल्पिंग वर्ब या टाइम ऑफ वर्ड को सेंटेंस की शुरुआत उसी से ही करनी चाहिए, यानी कि हेल्पिंग वर्ब या टाइम ऑफ वर्ड को सेंटेंस के फ्रंट में रखना है। यहां पर हम बोलेंगे इज ही, क्या वह क्या है, डॉक्टर है। और मैंने बताया था जब भी कोई चीज एक होती है तो हम बोलते हैं आ, is he a doctor. इस तरह से आप इस सेंटेंस को बनाएंगे और क्वेश्चन पूछेंगे लास्ट में क्वेश्चन मार्क लिखते समय। Is he a doctor, क्या वह डॉक्टर है। सेकंड सेंटेंस देखिए, क्या उसके पास पेन है। अब यहां पर देखिए लिखा रहा है पास और यहां लिखा रहा है पास है, प्रेजेंट की कैटेगरी टू का सेंटेंस। अब यहां पर कैटेगरी टू के सेंटेंस में हम has have का यूज करते हैं अगर सेंटेंस अफर्मेटिव हो, लेकिन सेंटेंस नेगेटिव और इंटेरोगेटिव होता है तो do does का यूज किया जाता है। तो इस सेंटेंस की शुरुआत हम do does से करेंगे, लेकिन कैसे पता करें कि डू लगेगा या डज लगेगा, ये बताएगा ये सब्जेक्ट, ये बताएगा हमको कि हम डू लगाएं या डज लगाएं। पेन है, किसके पास पेन है, उसके पास पेन है। उसके मतलब या तो वो कोई लड़का है या फिर वो कोई लड़की है। तो अगर हम मान के चलते हैं वो लड़की है तो हम यहां पर क्या लग सकते हैं, हम यहां पर लगा सकते हैं she. She के लिए अब हम यहां पर देखेंगे कि हम क्या लगाएंगे, डू या डज। तो यहां पर देखिए हमारा शी है और शी के साथ हम डज लगा सकते हैं। तो हम सेंटेंस बनाएंगे डज she, does she. और ध्यान रखना प्रेजेंट हो चाहे पास्ट हो चाहे फ्यूचर हो, जो मैं सिखाऊंगा, अगर आप उसका इंटेरोगेटिव बना रहे हैं तो क्वेश्चन में हमेशा हैव ही आएगा। क्या आएगा, हैव ही आएगा। तो यहां पर डज she have Does she have क्या? Does she have pen pen एक है। Does she have a pen क्या उसके पास पेन है? इस तरह से सेंटेंस को आप बनाएंगे। नेक्स्ट सेंटेंस, क्या इस कमरे में दो खिड़कियां हैं? देखिए मैंने आपको बताया था ना, में है। एक तो ये तरीका होता है पहचानने का, में है, या फिर इस कमरे में। सेंटेंस की शुरुआत प्रेपोजिशन से हो, और जब भी सेंटेंस की शुरुआत प्रेपोजिशन से हो तो आप सेंटेंस को there से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसे कैटेगरी वन में बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? दो खिड़कियां, तो खिड़कियां दो हैं तो इसलिए हम लगाएंगे are there, are there, और मे के बाद जो लिखा है दो खिड़कियां, इसको आप there के बाद लिखें। Are there two windows, are there two windows, और उसके बाद इस कमरे में की इंग्लिश लिख देंगे। इस, इस कमरे में को कैसे लिखेंगे? इन दिस रूम। तो एक तो सेंटेंस हमारा कैटेगरी वन से ऐसे बन सकता है, are there two windows in this room. आपको पता होना चाहिए कि मैंने यहां पर आर का यूज क्यों किया, क्योंकि दो खिड़कियों की बात हो रही है। अब अगर हम इस सेंटेंस को कैटेगरी टू में बनाएंगे तब हमें do does का यूज करना पड़ेगा। अब डू का करें या डज का, वो मैं आपको बताता हूं, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट है इस कमरे, यानी कि यह कमरा, तो इसीलिए कमरा एक है, तो यहां पर हम डज से सेंटेंस को बना सकते हैं। तो मैं बोलूंगा डज दिस रूम, और क्वेश्चन में हमेशा हैव लगाएंगे। Does this room have two windows. हम इस तरह से भी इस सेंटेंस को पूछ सकते हैं। आई होप आपको ये दोनों वे समझ में आए होंगे। नेक्स्ट सेंटेंस, क्या आपके दो भाई हैं? भाई बहन हैं। सेंटेंस प्रेजेंट का है, है लगा हुआ है, और कैटेगरी टू का है क्योंकि यहाँ पर भाई बहन हैं। मैंने आपको पहचान बताई है, जब भी ऐसा सेंटेंस हो तो आप उसे has have से बनाते हैं, लेकिन ये एक interrogative sentences है तो do does को सेंटेंस के फ्रंट में रखेंगे। क्या आपके दो भाई हैं? आपके मतलब किसके हैं दो भाई? आप हो जिसके दो भाई हैं, तो यहाँ पर आपके की इंग्लिश यू लगाएंगे। तो यू के साथ आप क्या लगाते हैं आप देख सकते हैं, यहाँ पर यू के साथ आप लगाएंगे डू, तो आप डू से सेंटेंस बनाइए। डू यू हैव, और क्वेश्चन में हमेशा हैव होता है, ध्यान रखना। डू यू हैव दो भाई की English two brothers. Do you have two brothers, क्या आपके दो भाई हैं? इस तरह से आप सेंटेंस को बना सकते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन पूछना बहुत ही आसान है, बस आपको ये ट्रिक पता होनी चाहिए कि कौन से सब्जेक्ट के साथ कौन सा टाइम ऑफ वर्ड या हेल्पिंग वर्ब लगती है, और क्वेश्चन पूछते समय हमेशा हेल्पिंग वर्ब को बाहर रखते हैं। मैं इस वीडियो को यहाँ पर थोड़ा सा पॉज देना चाहूँगा और आपसे थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। अगर किसी सवाल का आंसर हाँ या ना में दिया जा सकता है तो वहाँ पर कोई भी डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ नहीं होता। डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स कौन से होते हैं? What, which, who, where, whose, whom, how much, how many, whom, ये सारे डब्ल्यू एच फैमिली होती है। इन सवालों को देखेंगे आप, क्या इनका आंसर आप हाँ या ना में दे सकते हैं? अगर दे सकते हैं तो ये आप is am are या was were या do does या Did से ही सेंटेंस को फ्रेम करेंगे। यहाँ पर डब्ल्यू एच फैमिली का यूज नहीं किया जाएगा। आप चाहें तो चेक कर सकते हैं, क्या वह डॉक्टर है? इसका आंसर हाँ या ना में दे सकते हैं क्या? क्या वह डॉक्टर है? हाँ वह डॉक्टर है। नहीं वह डॉक्टर नहीं है। तो हाँ या ना में इसका आंसर दे रहे हैं ना आप, तो यहाँ पर कोई भी डब्ल्यू एच फैमिली यूज नहीं होगी, इसलिए क्या का यहाँ पर इंग्लिश what नहीं हो सकता। ठीक है, इस सेंटेंस को देखिए, क्या उसके पास पेन है? हाँ उसके पास पेन है। तो यहाँ पर हाँ या ना में आंसर आ रहा है, इसका मतलब इसको हम टाइम ऑफ वर्ड या हेल्पिंग वर्ब से बनाएंगे, लेकिन इसको डब्ल्यू एच फैमिली से नहीं बनाएंगे। तो I hope आपको एक फर्क तो समझ में आ गया। अब चलते हैं यहाँ पर पास्ट की कैटेगरी वन और टू के सेंटेंसेस को बनाने के लिए। उससे पहले आपको बता दूं कि आई के साथ हम वॉज और Did का यूज करते हैं, यू के साथ वर और Did का, और उसी तरह से यहाँ पर ये टेबल है, इसको आप ध्यान से देखिए और इन सेंटेंसेस को बनाने की कोशिश कीजिए। क्या रोहन आपकी कार में था? यानी कि ये सिंपल पास्ट कैटेगरी वन का सेंटेंस है, था लगा हुआ है क्योंकि ये पास्ट टेंस है, और यहाँ पर रोहन के बारे में बात हो रही है, आपकी कार में था। कौन आपकी कार में था? रोहन, तो रोहन सब्जेक्ट है। अब जब एक नाम हो तो हम क्या लगाते हैं? वॉज। कैटेगरी वन है तो वॉज लगाएंगे और कैटेगरी टू है तो Did लगाएंगे, याद रखना। ठीक है, तो हम यहाँ पे सेंटेंस को वॉज से शुरू कर सकते हैं। तो हम बोलेंगे वॉज रोहन, वॉज रोहन आपकी कार में। प्रेपोजिशन, मैंने अपनी लाइव क्लास में आपको बताया था कि आपकी कार ये हमारा क्या है, ये पोजीशन है और ये है प्री। तो प्री की इंग्लिश पहले लिखते हैं, तो पहले मे की इंग्लिश लिखेंगे वॉज रोहन इन, और आपकी कार की इंग्लिश क्या होगी? Your car. Sentence क्या बना? Was Rohan in your car. क्या रोहन आपकी कार में था? अब आप किसी से सवाल पूछ सकते हैं, was Rohan in your car, क्या रोहन आपकी कार में था? अब आंसर हाँ या ना में आ सकता है, इसलिए ये डब्ल्यू एच फैमिली नहीं, ये interrogative sentences तो है, लेकिन इसे was were या Did से बना सकते हैं। इस सेंटेंस को वॉज से बनाएंगे, हमने बना दिया। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, क्या उसके पास बंदूक थी? अब पास थी आ गया, यानी कि पास्ट टेंस, लेकिन कैटेगरी टू, और कैटेगरी टू के अंदर हम Did का यूज करेंगे, सेंटेंस को Did से बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं Did, तो हम बिल्कुल भी गलत नहीं हो सकते। उसके बाद उसके पास, अब ये उसके कौन है, कोई लड़का है या कोई लड़की है, तो हम कैसे लिखेंगे? क्या उसके पास बंदूक थी? तो हम बोलेंगे, अगर लड़का है तो हम बोलेंगे Did ही, और क्वेश्चन में हमेशा हैव होता है, Did ही हैव बंदूक एक है, Did ही हैव अ, और हम यूज करेंगे गन।
Did he have a gun, क्या उसके पास बंदूक थी? Did he have a gun. Clear है? अगर टॉपिक क्लियर है बिल्कुल तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। कोई भी डाउट या शंका इस वीडियो में आपको अगर लगती है या आपको नहीं समझ में आया तो कमेंट जरूर कीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं उसको कवर जरूर करूंगा। क्या जूली के दो भाई थे? अब देखिए फिर आ गया ना, भाई बहन थे। पास्ट की कैटेगरी टू से इस सेंटेंस को बना सकते हैं, ये पहचान होती है। और अगर आपने मेरी अभी तक class one two three four five ये वीडियोस नहीं देखी हैं तो जाकर प्लेलिस्ट में वीडियोस को देखिए, और इन वीडियोस का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां पे भी क्लिक करके डे वाइज वीडियोस को, क्लास वाइज वीडियोस को देख सकते हैं, राइट। क्या जूली के दो भाई थे? कैसे बनाएंगे सेंटेंस को? अब भाई बहन थे, इसके लिए हम कैटेगरी टू का यूज करेंगे तो Did को लगाएंगे, तो हम बोलेंगे did Julie, did Julie, और क्वेश्चन में हमेशा हैव होता है, did Julie have two brothers, क्या जूली के दो भाई थे? Did Julie have two brothers, इस तरह से सेंटेंस को बना सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस, क्या इस किताब में आठ पन्ने थे? देखो फिर आ गया कि इस किताब में, सेंटेंस की शुरुआत प्रेपोजिशन से हो रही है, तो अब आपको करना क्या है, इस सेंटेंस को आप there से भी बना सकते हैं और इस सेंटेंस को आप कैटेगरी टू यानी कि Did से भी बना सकते हैं। कैसे बनेगा ध्यान से देखिए, there से बनाएंगे पहले। इस किताब में, इसको छोड़ दो, आठ पन्ने थे, कैसे इंग्लिश बनेगी? आठ पन्ने थे। तो अगर मान लो मुझे इसकी इंग्लिश बनानी है, क्या आठ पन्ने थे, तो मैं कैसे बनाऊंगा? क्योंकि आठ पन्नों की बात हो रही है जो कि एक से ज्यादा है, तो मैं वर का यूज करूंगा। Were there, were there eight pages, were there eight pages, क्या आठ पन्ने थे? कहां पर? इस किताब में, यानी कि इन दिस बुक। आप इस तरह से इंग्लिश बना सकते हैं, were there eight pages in this book, right. या फिर इसको आप कैटेगरी टू से बनाइए। सबसे पहले तो आप Did लिख ही दीजिए, क्योंकि Did तो आएगा ही आएगा। Did दिस बुक, इस किताब, ये सब्जेक्ट हो गया, Did दिस बुक, और क्वेश्चन में हमेशा हैव ही रहेगा। Did दिस बुक हैव क्या एट पेजेस, और इस तरह से भी आप इस सेंटेंस को फ्रेम कर सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने किस तरह से हमने प्रेजेंट की कैटेगरी वन और टू में सवाल कैसे पूछे आज सीखा। पास्ट की कैटेगरी वन और कैटेगरी टू के अंदर भी अब आप सवाल पूछ सकते हैं, लेकिन इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंसेस आप लीजिए, लेकिन ध्यान रखिएगा ये simple sentences है, इसमें सब्जेक्ट के द्वारा किसी काम के करने की बात नहीं होती, सब्जेक्ट कोई काम नहीं करता, सब्जेक्ट आलसी होता है। तो ऐसे सेंटेंसेस को आप अपने मन में सोचिए, बहुत सारे सेंटेंसेस लीजिए, एक कॉपी पे लिखिए, ब्लैंक पेज पे लिखिए और उनको इंग्लिश में ट्रांसलेट करने की कोशिश कीजिए। रूल आपको ये यूज़ करने हैं। और एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि आप हमारी डे वन टू थ्री फोर फाइव या फिर class one two three four five की सभी वीडियोज़ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक से लगा रहा हूं, आप उनको एक एक करके ज़रूर टारगेट कीजिएगा। अगर आप उनको देख लेते हैं तो आई होप कि ये क्लास आपको ऑसम लगेगी, ये क्लास बहुत ईजी लगेगी और आसानी से समझ भी आ जाएगी। मैं कल आ रहा हूं लाइव यूट्यूब पर, आज किसी वजह से नहीं आ पाया, लेकिन कल मैं यूट्यूब पर फिर दोबारा लाइव आ रहा हूं शाम को छः बजे। प्लीज़ ज्वाइन कीजिएगा और ज़रूर आइएगा। और इसके लिए आपको एक काम ज़रूर करना है कि अभी अभी इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके और बगल में घंटी के निशान पे क्लिक कीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल फ़ोन पे बिल्कुल करेक्ट टाइम पे मिल जाए। राइट, मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.